आज की इस वीडियो में हम जानेंगे डिजिटल रूपी के बारे में डिजिटल रूपी जो पाइलेट प्रजेक्ट बेस पे था अब जो है इसे सभी बैंक ने लॉंच कर दिया है सबसे पहले प्लेश्टोर पर हम सर्च किये हैं तो देखे डिजिटल रूपी बाई इसे जो है पंजाब नेस्टनल बैंक एकसेस बैंक सभी बैंक ने अपने प्लेटफॉर पे यानि की प्लेश्टोर पे लॉंच कर दिया है डिजिटल रूपी का एप अब आप इस एप के मदद से डिजिटल रूपी का पेमेंट कर सकते हो सबसे पहली बात कि डिजिटल में था यानि कि RBI और बैंक जो है इसे मिलके कुछ ही यूजर्स को प्रोवाइड कर देती लेकिन अभी फिलाल ये सभी यूजर्स के लिए अवेलेबल हो चुका है आपको कई बैंकों का स्टीट बैंक या कई अधर्स बैंकों का मेल भी आया होगा कि आप जो है डिजिटल रुपी का इस्तेमाल कर पाऊगे लेकिन डिजिटल रुपी का इस्तेमाल करने के लिए आपका सबसे पहले मान लीजी मैं ये कनेडा बैंक जैसे अप्लिकेशन ओपन किया डिजिटल रुपी का इससे आपको इंस्टॉल करना है इंस्टॉल करने से आपको सिंपल रिजिस् और यानि की आपका रिजुटर्ड होगा सबसे पहले यह जो नोट देख रहे हैं 200 रूपए का जो यह नोट है यह आपका digital form होगा यानि की सिर्फ आप फोन में ही इस परकार का digital रूपए ही देख सकते हैं 200 रूपए इसे हात में नहीं पकर सकते हैं यह फिजिकल नोट नहीं करते हों किसी दोस्त को देते हो या बिल पेमेंट करते हो से मुझी पर का डिजिटल रुपी का भी आपको धीरे-धीरे देखने को मिल जाएगा और धीरे-धीरे जो है UPA का इस्तमाल बंध हो जाएगा क्यूंकि UPI के थूरू हो सकता है डिजिटल रुपी कर्णेक्ट हो और यह रुपीज आप लोग सिर्फ डिजिटल फॉर्म में ही देख पाऊगे फिजिकल में नहीं और इसी जो है सिर्फ आपको यहां से आभी देखे अगर मान लीजिए आपका केनेडा बैंक में एकाउंट है जिसे एड मनी जिस परकार पीटियम के वालेट में या फोन पे क किसी आदर से एपलिकेशन के वालेट में आप लोग मनी करना पड़ेगा और आपकी जो भी एकाउंट से जो है पैसे कर जाएंगे और डिजिटल रुपी में रिचंड भी ले सकते हो अभी सालों के लिए क्योंकि अभी digital रुपी एक pilot project में ही है क्योंकि सभी users को अभी तक मालूम नहीं के digital रूपी का कैसे इस्तमाल करें और क्या क्या करें इसे धीरे-धीरे Reserve Bank of India rollout कर रही है सभी बैंकों ने फिलाल इसे launch कर दिया है कुछ ही अभी बचे होंगे इंडिया में एक दू ऐसे बैंक जो जिन्होंने digital रुपी का एप नहीं बनाया है तो धीरे-धीरे इंडिया के सभी यूजर्स जो है digital रुपी का ही इस्तमाल करें गए और UPI हो सकता है भविश्य में बंद भी हो सकता है I hope कि आपके ये छोटी से information अचले की video अचले की like, share, subscribe, thank you so much मिलते आपके से अगले information के साथ अगर आपका अभी भी कोई भी सवाल हो तो comment में विंदास पुछेगा